Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग 2213 पोस्ट Bihar Daroga PT एग्जाम जो 26 दिसंबर 2021 को लिया जाएगा, फ्रेंड्स उसके लिए जो प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम 4 प्रैक्टिस सेट आया हुआ है उसका सेट नंबर आज 4 हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने सेट नंबर 1, सेट नंबर 2 और 3 को कवर कर लिया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, उन तीनों वीडियोज़ का लिंक आपको आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी इस तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो बिहार दरोगा से संबंधित अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम लोग सेट नंबर 4 को डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न देखिएगा, पहला प्रश्न है कि पर्माकल्चर किसका पर्याय है। देखिए पर्माकल्चर कभी-कभी आपको हिंदी में पर्माकल्चर ऐसे लिखा मिलेगा, ठीक है, तो आप इस तरह से भी ध्यान रखेंगे, अंग्रेजी में ज़्यादा सुविधा होगी आपको पढ़ने में। तो देखिए पर्माकल्चर जो है सतत कृषि आपने हिंदी में सुना होगा, भूमि प्रबंधन से संबंधित एक विशेष दृष्टिकोण है तथा पारिस्थितिकी खेती है जो प्राकृतिक पर्यावरण में विद्यमान विन्यासों को अपनाने के दर्शन पर आधारित है। राइट आंसर अब आप समझ गए होंगे, पारिस्थितिकी कृषि, option number A right answer हो जाएगा। फ्रेंड्स आप सभी लोगों से अनुरोध है कि वीडियो के लास्ट में आप सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर रोग होता है, आपको पता है। मरास्मस रोग भी प्रोटीन की कमी से होता है, मरास्मस रोग, ठीक है, ये भी जो है प्रोटीन की कमी से ही होता है। तो देखिए ऑप्शन में यहाँ पर आपको क्वाशियोरकर दिया गया, option number B right answer हो जाएगा। क्लियर। क्वाशियोरकर रोग में बच्चों के हाथ पांव दुबला पतला हो जाता है एवं पेट बाहर की ओर निकल जाता है। मरास्मस रोग में बच्चों की मांसपेशियां जो हैं वो ढीली हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। तीसरा प्रश्न कि एक मनुष्य स्मृति यानी कि जो मेमोरी खो बैठता है, मेमोरी लॉस हो जाता है, इसके मस्तिष्क का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका सेरिबेरम, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ अंग्रेजी में, जो लोग अंग्रेजी के हैं उनको अंग्रेजी में भी समझ में आएगा, सेरिब्रम, ठीक है। सेरिब्रम यानी कि राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रमस्तिष्क। ध्यान दीजिएगा, देखिए मनुष्य के बुद्धि, विवेक, ज्ञान का प्रमुख केंद्र है सेरिब्रम, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस समूह के सदस्यों को आमतौर पर स्पंज कहा जाता है? बताइए, स्पंज कहा जाता है आमतौर पर पोरीफेरा समूह को। Right answer option number C हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इससे जो है एंटीबायोटिक तथा कैंसर के लिए दवाइयों का निर्माण किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा लक्षण लिंग सह-, सहलग्न यानी कि यहाँ पर देखिए सेक्स इनहेरिटेंस है, बताइए।
तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? राइट आंसर जो होगा इसका हो जाएगा लाल हरी वरदानता अथवा haemophilia. Option number A right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, यहाँ मिलान करना है। देखिए सारस जो है, यहाँ सारस लिखा गया है, ये क्या है? तो देखिए सारस जो है भारत का पहला बहुउद्देशीय सिविल उपयोग का लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा मल्टीपर्पस सिविल हवाई जहाज। उसके बाद बात करें तो भीष्म जो है यह टैंक है, बैटल टैंक यानी कि युद्ध का टैंक है यह, तो बैटल टैंक हो जाएगा। ब्रह्मोस जो है ये मिसाइल है और फ्रेंड्स इनसेट थ्री सी जो है ये सैटेलाइट है। तो अब आप लोग मिला लीजिएगा, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि आवश्यक वसा अम्ल यानी कि फैटी एसिड है, आवश्यक वसा अम्ल जो है यह क्या है? तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा लाइनोलिक, ठीक है। लाइनोलिक या लिनोलिक, लाइनोलिक ऐसे भी आपको लिखा मिलेगा, लाइनोलिक, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए लाइनोलिक अम्ल जो है यह रक्त का थक्का जमाने के लिए आवश्यक पदार्थों का उत्पादन, वीर्य उत्पादन का नियंत्रण एवं पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो आपको याद होगा फ्रेंड्स, तिलक जी ने अंग्रेजी भाषा में मराठा और मराठी भाषा में केसरी का प्रकाशन किया था। बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणित गणेश उत्सव और अठारह सौ पंचानवे में जो है इन्होंने शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया था। भारत में उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा का जनक बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हरिजन समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो हरिजन का संपादक थे कौन? महात्मा गांधी जी ने इसको शुरू किया था 1933 में यरवड़ा जेल पुणे से। पुणे से यह प्रकाशित हुआ था पहली बार, ठीक है। इसका जो प्रथम अंक था ये पहली बार पुणे से प्रकाशित हुआ था यरवड़ा जेल से। तो ये हो जाएगा महात्मा गांधी जी। अच्छा, आपको ध्यान होगा कि इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र जो था गांधी जी ने इसकी शुरुआत दक्षिण अफ्रीका से की थी। इसके संपादक कौन थे इंडियन ओपिनियन के? तो मनसुख लाल नजर थे। राइट आंसर गांधी जी हो जाएगा। भारत और तिब्बत, तिब्बत जो है यह चीन के नियंत्रण में है, आपको पता है। तो अब आप समझिए भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो फ्रेंड्स यह है मैकमोहन रेखा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। शिव समुद्र जो है यह किस नदी पर बनाया गया द्वीप है? बताइए, शिव समुद्र जो है यह किस नदी पर बनाया गया द्वीप है? तो फ्रेंड्स यह कावेरी नदी पर बनाया गया द्वीप है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कावेरी नदी। उसके बाद देखिएगा कि ज्वालामुखी कहाँ फैला हुआ है। ज्वालामुखी जो है इसमें से द्वीप में, तटीय भाग में और वलित पर्वतों में। तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि इंदिरा गांधी नहर को किन नदियों से पानी मिलता है? तो देखिए इंदिरा गांधी नहर को जो है पानी मिलता है सतलज और ब्यास नदी से। यह नहर जो है सतलज और ब्यास नदियों के संगम पर निर्मित हरिके बांध से निकाली गई है। किस बांध से? हरिके बांध से निकाली गई है। और इस नहर का जो लाभान्वित राज्य हैं इससे? तो पंजाब और राजस्थान है, ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा सतलज और ब्यास। किस संस्था ने दिव्य नयन नामक व्यक्तिगत रीडिंग मशीन विकसित की है? तो फ्रेंड्स यह हो जाएगा आपका C I S C S I R और सी एस आई ओ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने पहली बार ताइवान को जो है हथियार बेचने की मंजूरी दी है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी अमेरिका। 6 अगस्त को कौन सा दिवस जापान द्वारा मनाया जाता है? तो 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। आपको याद होगा कि 6 अगस्त को हीरा हिरोशिमा और 9 अगस्त को नागासाकी पर अमेरिका ने एटम बम गिराया था दूसरे विश्व युद्ध के दौरान। तो ये 6 अगस्त को मनाया जाता है। कौन सा दिवस? ये मनाया जाता है हिरोशिमा दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 17 नंबर की राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल करके क्या किया गया है? तो ये नाम बदल करके अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रखा गया है और इस वर्ष 12 खिलाड़ियों को जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस पर हमने सेपरेट वीडियो भी कवर किया हुआ है, देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा आपकी एग्जाम के लिए। धार्मिक संप्रदायों तथा अन्य दलों द्वारा प्रदर्शित की गई अलगाववादी प्रथा किस किसका विशिष्ट लक्षण है? तो देखिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, 1919 के अधिनियम के आधार पर मुसलमानों की तरह सिखों को और यूरोपियन आंग्ल भारतीयों तथा ईसाइयों को भी अपना प्रतिनिधित्व अलग से चुनने का अधिकार दिया गया, जो अलगाववादी प्रथा का अभिष्ट लक्षण था। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए सहकारी संस्थाओं की स्थापना के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया था? तो फ्रेंड्स ये किया गया था संतानवेवा संविधान संशोधन, ध्यान रखिएगा। अच्छा इक्यानवे क्या है? तो देखिए 91 संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा मंत्रिपरिषद का आकार निर्धारित किया गया। छियासवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है शिक्षा का अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया और जो सौवां संविधान संशोधन अधिनियम है इसके द्वारा बांग्लादेश से सीमा विवाद को हल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि पंचायती राज है एक, बताइए। तो देखिए पंचायती राज जो है फ्रेंड्स एक प्रशासनिक संरचना है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। पंचायती राज लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का उदाहरण है। महात्मा गांधी के ग्राम स्वराज के लिए ग्राम पंचायत के गठन से संबंधित जो प्रावधान किए गए हैं आर्टिकल 40 में किए गए हैं, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि संविधान निर्मात्री परिषद की तदर्थ झंडा समिति, यहाँ देखिए तदर्थ शब्द रखा हुआ है, कि अध्यक्ष कौन थे? जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। Option number B right answer हो जाएगा। 22 नंबर देखिएगा, किस आयोग ने अखिल भारतीय सेवा के पद को समाप्त करने की सिफारिश की थी? तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजमन्नार आयोग। ध्यान से सुनिएगा, तमिलनाडु सरकार द्वारा गठित उन्नीस सौ उनहत्तर, ध्यान रखेंगे उन्नीस ईस्वी में राजमन्नार आयोग ने केंद्र एवं राज्यों के मध्य संबंध को मजबूत करने के लिए राजमन्नार आयोग का गठन किया था। राजमन्नार आयोग ने अखिल भारतीय सेवा आईएएस आईपीएस के पद को समाप्त करने की सिफारिश की थी। यहाँ पर आप देख रहे हैं सरकारिया आयोग, देखिए सरकारिया आयोग का जो गठन किया गया था ये उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था और इसका गठन भी केंद्र एवं राज्यों के मध्य संबंध को मजबूत बनाने के लिए सुझाव देने हेतु किया गया था। 2007 में पुंछी आयोग का गठन भी केंद्र राज्य संबंध के लिए किया गया था। बैंकों में ग्राहक सुविधा को बेहतर बनाने के लिए 1990 में यहाँ पर देखिए गाईपोरिया आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि यूरोपा क्लिपर मिशन के संदर्भ में क्या सत्य है। तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका, यह नासा का एक मिशन है, बिल्कुल सत्य दिया गया, इसे 2024 में लॉन्च किया जाएगा। तो ये इसरो का नहीं है, ये नासा का है। तो ए और सी हो जाएगा। खबरों में रहा 2008 जी ओ टू जीरो क्या है, तो बताइए। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Right answer option number C हो जाएगा, यह एक क्षुद्र ग्रह है। उसके बाद देखिए शंघाई सहयोग संगठन के संबंध में सही इसमें से आपको चुन करके बताना है। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसमें से बात करें तो इसमें रूस, चीन और कजाकिस्तान जो है शंघाई सहयोग संगठन के संस्थापक सदस्य हैं, सही दिया गया है। पाकिस्तान और भारत शंघाई सहयोग संगठन के अस्थायी सदस्य हैं, बिल्कुल भारत और पाकिस्तान भी अस्थायी सदस्य हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों जो हैं सत्य दिया गया है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ भी देखिए दिया गया है कि दोनों असत्य हैं, तो ये गलत है, दोनों सत्य हैं, तो option number C right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला प्रश्न है हमारा कि कॉप 26 यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जिसको कहा जाता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है, कॉप 26 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो अभी इसका आयोजन हो गया है, ग्लासगो में हुआ है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए लीजिए कि बाल बाल आधार के संदर्भ में सही कथन इसमें से कौन सा है? बाल आधार के संदर्भ में सही कथन इसमें से कौन सा है? तो देखिए इसमें से सही कथन जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा, इसमें बायो बायोमेट्रिक जानकारी की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये सत्य हो जाएगा। और बाल आधार की एकमात्र सरकारी आईडी है, बाल आधार ही एकमात्र सरकारी आईडी है जो नवजात शिशुओं को जारी की जा सकती है, बिल्कुल सही दिया गया है। तो right answer option number D हो जाएगा, ए और सी जो है दोनों करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला प्रश्न है कि उस बौद्ध ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें त्रिभुजों के लिए नियमों का उल्लेख है। तो यह ग्रंथ जो है फ्रेंड्स यह है आपका Vinaya Pitaka, option number B right answer हो जाएगा। तीन पिटक हैं आपको पता है कौन कौन से, तो विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, ठीक है फ्रेंड्स। तीनों पिटकों की भाषा जो है पाली भाषा है।
29 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि संविधान के अन्य देशों से उधार लेने की विशेषताओं की आलोचना करते हुए किसने कहा था कि संविधान के मौलिक विचारों के संदर्भ में किसी को भी कोई विशेष अधिकार नहीं है? तो ये किसने कहा था फ्रेंड्स? ये कहा था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। Option number C right answer इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि 27 अगस्त 1947 को संविधान सभा की बहस के लिए किसने कहा कि मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन क्षेत्र अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघाती होंगे? तो फ्रेंड्स ये जो कहा था ये किसने कहा था? गोविंद बल्लभ पंत ने कहा था, ठीक है। Right answer option number GB Pant, आपने सुना होगा GB Pant, option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रॉलेट एक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक उपाय अपनाया गया था? तो ये हो जाएगा आपका मुकदमे के बिना कारावास, आपको पता भी होगा रॉलेट एक्ट मार्च 1919 में लाया गया था, ठीक है। लॉर्ड चैम्सफोर्ड उस समय वायसराय था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी इनमें से किस संगठन से जुड़े जुड़े हैं? तो नोबेल पुरस्कार इनको कब दिया गया था? तो इनको देखिए शांति के क्षेत्र में दिया गया था 2014 में। कैलाश सत्यार्थी को और पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई को संयुक्त रूप से 2014 में दिया गया था। राइट आंसर इसका हो जाएगा बचपन बचाओ आंदोलन से ये जुड़े हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि वह क्षेत्र जहां किसान केवल सब्जियों में विशेषज्ञता रखते हैं, इस प्रकार की खेती क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स ये कहलाती है truck farming. Option number D right answer इसका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारा मैथ का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसका मैं आंसर आपको बता देता हूँ। आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 35 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 36 का देख लीजिए, 36 का भी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 37 का, 37 का देख लीजिए, 37 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, ऑलरेडी मैंने दो सेट का पीडीएफ दे दिया है, आज मैं तीसरा दे दूंगा। और कल वाली वीडियो में हम लोगों ने जो ESI का मेंस का एग्जाम अभी हाल ही में अगस्त 2021 में संपन्न हुआ था उसको हमने कवर किया हुआ था, तो उसका भी पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। ग्रीन हाउस गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक क्षेत्र जो है ये कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा आपका ऊर्जा क्षेत्र, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नांकित में से विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? सबसे लंबा रेल मार्ग जो विश्व का है, यह रेल मार्ग जो है यह ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। Option number A right answer हो जाएगा। यह जो है फ्रेंड्स ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग लेनिनग्राद से व्लादिवोस्तोक तक है, ठीक है, लेनिनग्राद से व्लादिवोस्तोक तक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका भी मैं आपको आंसर बता देता हूँ। 40 का 44 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस धरोहर स्थल में वास्तुकला की द्रविड़ स्थापत्य शैली है?
तो सही आंसर इसका हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा हम्पी में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हम्पी हो जाएगा। हम्पी जो थी यह विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी, आपको याद भी होगा। यह तुंगभद्रा नदी के तट पर अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि किस स्थान को nursery of the Bengal army कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है अवध को। Option number D right answer हो जाएगा, अवध को कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीडियो ग्राफिक्स एरे, VGA का फुल फॉर्म होता है वीडियो ग्राफिक्स एरे, रंगीन ग्राफिक्स प्रदर्शित करने की एक प्रणाली है, यह किसके द्वारा विकसित की गई है? तो फ्रेंड्स यह विकसित की गई है किसके द्वारा? तो IBM के द्वारा। Option number D right answer इसका हो जाएगा IBM। ठीक है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसका फुल फॉर्म होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि GSLV, तो देखिए हम लोगों ने PSLV पढ़ा है, polar satellite launch vehicle. GSLV का फुल फॉर्म आपका हो जाएगा अब geosynchronous, geosynchronous satellite launch vehicle. Next question देखिएगा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक हिस्से के रूप में बालिकाओं के लिए विशेष रूप से लॉन्च किए गए बैंक, जो बैंक खाते हैं उनका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स उनका नाम है Sukanya Samriddhi. Option number B right answer हो जाएगा, सुकन्या समृद्धि योजना का नाम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उससे वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? तो वैज्ञानिकों ने उनको कहा है मैटर। ठीक है, option number A right answer हो जाएगा। विशाल गिलहरी यानी कि जायंट स्क्विरल किस राज्य की राजकीय पशु है? बताइए। विशाल गिलहरी जो है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका महाराष्ट्र की। Option number A correct answer हो जाएगा महाराष्ट्र की। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि छुई मुई टच मी not पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है mimosa pudica. Option number D हो जाएगा मिमोसा पुडिका। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है? तो इसमें से देखिए तमिलनाडु में जो बेकल फोर्ट है ये नहीं है। बेकल फोर्ट जो है ये केरल में है, बेकल किला। ठीक है, ध्यान रखेंगे। बाकी सभी जो हैं ये तमिलनाडु में स्थित हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये केरल में स्थित है। उसके बाद देखिए मपुतो किस देश की राजधानी है? तो मपुतो जो है यह राजधानी कहाँ की है फ्रेंड्स? यह राजधानी है मोजाम्बिक की, या अफ्रीकी देश है मोजाम्बिक, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मैनेची शिंबुन किस देश का समाचार पत्र है? तो फ्रेंड्स यह जापान का है और जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो जो है वहीं से यह समाचार पत्र प्रकाशित होता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि अतिचालकता उत्पन्न होती है जब पदार्थ तो देखिए, जब पदार्थ अति निम्न ताप तक ठंडा किया जाता है तो right answer option number D हो जाएगा। लिफ्ट चलायमान सीढ़ी, जिनको कि हम लोग एलिवेटर कहते हैं, उसका त्वरण ए के साथ ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर उठ रहा है। एम मात्रा वाले एक यात्री के द्वारा फर्श पर आरोपित बल। तो देखिए फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, इसमें कहा गया है कि त्वरण ए के साथ ऊपर की ओर लिफ्ट जा रही है, ऊर्ध्वाधर, ठीक है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऊपर की ओर जा रही है तो M G plus M A होगा। और इसमें जो है लिफ्ट में जो बैठा व्यक्ति है अपने आप को भारी अनुभव करेगा। जब नीचे की ओर आएगी लिफ्ट तब हो जाएगा M G M A minus M G, और इसमें जो है हल्का अनुभव करेगा, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, किसी ध्वनि का पिच निर्भर करता है, तो ध्वनि का जो पिच है वो आवृत्ति और आयाम पर निर्भर करता है, तो option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एक उष्ण वस्तु उष्मा विकिरण के रूप में अपनी उष्मा को अपने परिवेश में छोड़ देती है, उष्मा हानि की दर किस पर निर्भर रहती है? तो देखिए उष्मा हानि की जो दर है फ्रेंड्स, यह निर्भर रहती है वस्तु और परिवेश के तापमान के अंतर पर। Option number C right answer इसका हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, केरल की राजभाषा क्या है? तो केरल की जो राजभाषा वो क्या हो जाएगा, केरल पूछा गया है, बताइए। तो राइट आंसर हो जाएगा मलयालम, ठीक है, option number A right answer हो जाएगा मलयालम। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठुमरी जो अर्धशास्त्रीय भारतीय संगीत की एक आम शैली है कि रानी के रूप में किसे जाना जाता है, यानी कि ठुमरी की रानी के रूप में, तो फ्रेंड्स ये जाना जाता है किनको, ये जाना जाता है आपको गिरिजा देवी को। Option number C right answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, बुखार सामान्य चिकित्सक से संबंधित है, वैसे ही आंखों की दृष्टि से संबंधित क्या हो जाएगा, तो आंखों के जो दृष्टि है जो उसको कहा जाता है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी देख लीजिएगा, हिंदी में लिखा हुआ है तो हिंदी में मैं पढ़ देता हूँ, ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए भारतीय राजनीतिक संगठन यानी कि एनडीए जो है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस का पूर्ण रूप क्या है, देखिए मैंने बता दिया, तो हिंदी में इसका इंग्लिश में हो गया नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस और हिंदी में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गणतंत्र, ठीक है, नेशनल राष्ट्रीय डेमोक्रेटिक जनतांत्रिक और अलायंस गठबंधन, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि मोलारता यानी कि मोलालिटी किसकी इकाई है? तो फ्रेंड्स यह जो इकाई है यह किसकी इकाई है, यह इकाई है मोल पर केजी। मोलालिटी की जो इकाई है यह क्या हो जाएगा, मोल पर केजी हो जाएगा। उसके बाद 61 नंबर देखिए, जल की अस्थायी कठोरता इनकी उपस्थिति के कारण होती है, तो ये होती है आपकी सी ए सी एल टू और सी ए एस ओ फोर के कारण, ठीक है, तो option number D right answer हो जाएगा, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो उसमें घुले जल में घुले कैल्शियम और मैग्नीशियम क्लोराइड या सल्फाइड के कारण होता है अस्थायी कठोरता। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 62 नंबर की निम्नलिखित नाभिकीय अभिक्रियाओं में से किस अभिक्रिया में अल्फा कणों का उत्सर्जन होता है? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूछा गया अल्फा कणों का उत्सर्जन होता है, तो ये हो जाएगा आपका option number A. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कृत्रिम तौर पर गैसोलीन उत्पादन के औद्योगिक प्रक्रम को कहते हैं। तो गैसोलीन उत्पादन के औद्योगिक प्रक्रम को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है फिशर ट्रॉप्स। देखिए यहाँ हिंदी में भी है और अंग्रेजी में भी है, तो देख ली देख लीजिएगा फिशर ट्रॉप्स प्रक्रम। प्राथमिक शिक्षा में मौलिक अधिकार को संविधान में कब जगह दी गई थी? तो ये आपको पता है कि यह कौन सा संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में, ठीक है, 6 से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान है इसमें। तो राइट आंसर हो जाएगा 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली की अध्यक्षता करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो फ्रेंड्स ये महिला कौन थी? तो ये महिला थी विजया लक्ष्मी पंडित, नेहरू जी की ये बहन थी, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए संविधान का कौन सा संशोधन राजनीतिक दल बदल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बावनवां संविधान संशोधन, ठीक है, बावनवां संविधान संशोधन 1985 में हुआ था, राजीव गांधी सरकार द्वारा दल बदल कानून लाया गया था, 10वीं अनुसूची में जोड़ा गया है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रख्याति अध्यादेश प्रख्यापित अध्यादेश को पारित करने के लिए संसद को क्या समय सीमा दी गई है? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा इसका छः महीने की, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा, ध्यान रखेंगे छः महीने को। अनुच्छेद 123 के तहत जो है, अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। संरचनात्मक हिंसा के रूप हैं, तो संरचनात्मक हिंसा के जो रूप हैं ये आपका हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है, परंपरागत जाति व्यवस्था, पितृसत्ता के आधार पर निर्मित समाज, औपनिवेशिक शासन, तो इनमें से सभी हो जाएगा। नाबार्ड एवं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की शाखा स्रोत का उदाहरण है। तो फ्रेंड्स ये है संस्थागत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा संस्थागत। 12 जुलाई 1942 को, 1982 को नाबार्ड की स्थापना हुई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। वर्तमान में गोविंदा राजालू चिंताला जो है इसके प्रेसिडेंट हैं। National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD का फुल फॉर्म होता है। उसके बाद देखिएगा कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी तथा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी के बीच अंतर किसके बराबर होता है?
तो फ्रेंड्स ये होता है पूंजी ह्रास, पूंजी मूल्य ह्रास, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। पहली राष्ट्रीय आय समिति का गठन कब किया गया था? तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, ठीक है। पहली राष्ट्रीय आय समिति का गठन उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ उनचास में। उसके बाद देखिएगा कि भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास किस आधार पर व्यक्त किया जाता है? तो आपको पता है कि यह प्रति व्यक्ति आय जो है, सावित्री नदी कहाँ है, सावित्री नदी किस राज्य में है? तो सावित्री नदी जो है यह महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखेंगे महाराष्ट्र में है सावित्री नदी, तो महाराष्ट्र हो जाएगा। उसके बाद देखिए I am D, यहाँ देख लीजिए I am D द्वारा हाल ही में जारी 2021 वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को इसमें तैंतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। और पहले स्थान पर कौन सा देश है आप कमेंट करके बताइएगा। इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट, ठीक है, I am D का फुल फॉर्म होता है। पहले स्थान पर कौन सा देश है जरा आप कमेंट करके बताइए। चौहत्तर नंबर के हो गया हमारा। पचहत्तर नंबर देखिएगा, पचहत्तर नंबर है कि 2011 में भारत के संविधान में होने वाले संतानवे संशोधन का सरोकार किस विषय से है? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? राइट आंसर जो होगा 75 का, ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सहकारी संस्थाओं के गठन एवं कार्य संचालन। 76 नंबर देखिएगा कि कौन से निम्न में से कौन संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज प्राधिकरण है, इसमें से संवैधानिक प्राधिकरण है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसमें से बी हो जाएगा, एक दो और तीन, ठीक है। ये जो है संवैधानिक प्राधिकरण है, राज्य निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग और जिला पंचायत, इनका जो है संविधान में जिक्र किया गया है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि कितनी जनसंख्या पर ग्राम पंचायत का गठन किया जाता है? कितनी जनसंख्या पर किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किया जाता है, राइट आंसर बताइए, सात हज़ार, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका, सात हज़ार जनसंख्या पर ग्राम पंचायत का गठन किया जाता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स राइट आंसर संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राज्य और सभी राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, एक और तीन इसका सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए फौजदारी न्यायिक श्रृंखला की जिले की सबसे बड़ी अदालत कौन सी है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा आपका सेशन कोर्ट, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। कोयला और पेट्रोलियम के दहन का परिणाम खाली स्थान दिया गया है में ऑक्साइड के रूप में होता है। तो फ्रेंड्स ये होता है नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड के रूप में। उसके बाद देखिएगा कि सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया था? तो ऑलरेडी ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है अशोक कुमार माथुर को, option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो विवेकानंद जी ने किया था अठारह सौ, बताइए कब, अठारह सौ संतानवे में, ठीक है। तो राइट आंसर स्वामी विवेकानंद हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि वायुमंडल की ऊपरी स्तरों से में विद्यमान ओजोन अवशोषण करती है।
तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा आपका पराबैंगनी और सौर विकिरण का। शांत घाटी यानी कि साइलेंट वैली किस राज्य में है? तो ये केरल में स्थित है। 84 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई गई फसल को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है आपका रबी, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा, रबी कहा जाता है। 86 नंबर देखिएगा कि भारत में सबसे ज़्यादा ताप विद्युत उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह राज्य महाराष्ट्र है, ध्यान रखेंगे। Option number B right answer हो जाएगा महाराष्ट्र। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा आयोजित, प्रायोजित वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका फिनलैंड को। आपको पता होगा फिनलैंड कई वर्षों से लगातार इस पर बना हुआ है शीर्ष पर। किस राज्य में काला नमक, काला नमक चावल महोत्सव का आयोजित किया गया? तो ये उत्तर प्रदेश में किया गया काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि दस्तलिक जो है भारत और किस देश के बीच का सैन्य अभ्यास है? तो जो दस्तलिक जो है ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच का है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए महाराष्ट्र के पालघर जिले में भौगोलिक संकेतक जीआई टैग प्रमाणित उत्पाद घोलवाड़ सपोटा चीकू की एक खेप किस देश को भेजी गई है? तो फ्रेंड्स ये भेजी गई है कहाँ पे? ये भेजी गई है यूनाइटेड किंगडम में। उसके बाद देखिए पूर्वी कोलकाता आर्द्र भूमि को खाली स्थान दिया गया के रूप में घोषित किया गया है। तो फ्रेंड्स इसको किया गया है किस रूप में? तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर रामसर साइट में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रामसर साइट के रूप में। 92 नंबर देखिएगा कि बिहार के किस जिले में पहाड़ी के ऊपर पहला पहाड़ी बौद्ध मठ का प्रमाण मिला है? तो ये मिला है लखीसराय में। भारतीय रेलवे के किस जोन ने सबसे लंबी मालगाड़ी का संचालन कर एक नया रिकॉर्ड बनाया है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94 नंबर कि निम्नलिखित में से किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में सम्मानित किया गया? तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Right answer option number B हो जाएगा उत्तर प्रदेश। भारतीय नौसेना द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में युद्धाभ्यास का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका नाम जो है ये है आपका ट्रोपेक्स, ठीक है, ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 95 का। 96 नंबर देखिएगा खबरों में रहा माजुली द्वीप कहाँ है? तो माजुली द्वीप आपको पता है फ्रेंड्स असम में है, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी आपने पढ़ा भी होगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि वीर शैव परंपरा का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? तो कर्नाटक राज्य से है, ठीक है फ्रेंड्स, कर्नाटक है, राइट आंसर इसका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से जो सही कथन दिया गया है वो हो जाएगा इसका अध्यक्ष चयनित किया जाता है, ठीक है, लोकसभा के सदस्यों के द्वारा ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है कि द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम संबंधित है, तो ये हो जाएगा आपका तोरण पर बने अलंकृत और बहुमंजिला भवन द्वारा, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारतीय विदेश नीति जो तटस्थता पर आधारित है का प्रारंभ किया गया था, तो फ्रेंड्स ये किया गया था, जवाहरलाल नेहरू ने इसकी शुरुआत की थी। फ्रेंड्स 100 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए। स्कोर आप कमेंट कर दीजिए और वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा।